Hello everyone, Hinkhoj Dictionary के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने एक नई सीरीज शुरू की है जहां पर मैं आपको SSC-CHSL में आने वाले या प्रीवियसली पूछे गए सभी IDIOMS के बारे में डिटेल में बता रही हूँ। इससे पहले मैंने इसका पार्ट वन पब्लिश किया था जिसे काफ़ी आप लोगों ने पसंद किया। आज मैं इसका पार्ट टू लेकर आई हूँ। पार्ट वन में हमने ये सभी IDIOMS सीखे थे, ट्वेंटी IDIOMS थे। मैंने उनके मीनिंग इंग्लिश और हिंदी में बताए थे और साथ ही सेंटेंस में उसका यूज़ भी किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर किया है। ध्यान दीजिएगा कि ये सभी IDIOMS प्रीवियसली exams में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जा सकते हैं, इसलिए इस सीरीज़ को बहुत केयरफुली फॉलो कीजिए, आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट साबित होगा। चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम हम आज का वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं आज का पहला ईडियम। आज का पहला ईडियम है to make up one's mind, to decide about something और टू do something, निश्चय करना, फैसला करना। For example, she made up her mind to resign, उसने इस्तीफा देने का निश्चय कर लिया था। तो to make up one's mind, निश्चय करना। तो आपने क्या अपना माइंड मेकअप किया है कि इस बार आप competitive exams को क्लियर कर ही लेंगे? कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। नेक्स्ट है to call it a day, जिसका मीनिंग होता है stop a particular activity for the rest of the day, खत्म करना। कोई भी अगर कोई एक्टिविटी आप कर रहे हैं उस दिन में, या आज कोई एक्टिविटी आप कर रहे हैं और उसे वहां पर आज के लिए ख़त्म कर दिया, शायद आपको अच्छा नहीं लगा, टायर्ड हो गए या उसका परिणाम नहीं निकल रहा, तो आपने उसे बंद कर दिया, आज के लिए ख़त्म कर दिया, तो उसके लिए आप जो ईडियम यूज़ करेंगे वो होगा to call it a day. For example, you have been studying hard, I think you should call it a day. आप कठिन अध्ययन कर रहे हैं, मुझे लगता है कि आपको इसे ख़त्म कर लेना चाहिए। मतलब आज के लिए आपका बस हो गया कि बहुत पढ़ाई कर ली, बस हो गया, call it a day. Next, इसका एक और मीनिंग होता है संन्यास लेना, to stop what you are doing because you do not want to do any more और think you have done enough. कि आपने सोच लिया कि बहुत हो गया, बहुत ये काम कर लिया, अब मुझे इस चीज़ से संन्यास ले लेना चाहिए, तो उसके लिए भी आप to call it a day इस ईडियम का यूज़ करेंगे। ख़त्म करना या संन्यास लेना, दोनों का मीनिंग लगभग सेम है। इंग्लिश में डेफिनेशन थोड़ी सी बदल जाती है और सेंटेंस में अगर आप यूज़ करें तो दोनों का सेंस अलग हो जाता है। For example, After forty years in politics I think it is time for me to call it a day. राजनीति में चालीस वर्षों के बाद मुझे लगता है कि मेरे लिए अब संन्यास लेने का समय आ गया है कि अब बहुत हो गया, मैं टायर्ड हो गई इस काम से, संन्यास ले लेना चाहिए। नेक्स्ट ईडियम जो आज मैं कवर कर रही हूँ वो है in two minds. To be unable to decide about something. किसी चीज़ के बारे में दो राय रखना या विचार होना, दुविधा में होना। अगर आप सिंपल वर्ड्स में बोले, दुविधा में होना, डिसाइड नहीं कर पाना कि क्या करना चाहिए। I was in two minds whether or not to come this morning. मैं असमंजस में थी, दुविधा में थी कि आज सुबह आऊं या नहीं। ऑन क्लाउड नाइन, इसके बारे में तो आप सभी जानते ही होंगे। बहुत खुश होना, सातवें आसमान पर होना, एक्सट्रीमली हैप्पी। जब आप competitive exams को क्लियर कर लेंगे, that time you will also be on cloud nine. I was on cloud nine after meeting M S Dhoni. M S Dhoni से मिलने के बाद मैं सातवें आसमान पर थी या सातवें आसमान पर था, बहुत खुश थी। Have a finger in every pie. आपने सुना है ना, कभी-कभी लोग कहते हैं कि देखो हर जगह पर अपनी नाक भिड़ा देती है, घुसा देती है या घुसा देता है। तो वही है have a finger in every pie. To be involved in and have influence over many different activities, often in a way that people do not approve of. हमेशा बीच में आ जाना, सब काम करना, सब में फंसा होना, ये एक नेगेटिव कॉनोटेशन लिया हुआ ईडियम है। She likes to have a finger in every pie. वह सब काम कर, करना पसंद करती है या वो सब चीज में नाक घुसाना पसंद करती है। तो इस तरह से आप यूज करेंगे have a finger in every pie. Flying visit, हवाई दौरा, आप इसे बोल सकते हैं हवाई दौरा, इस तरह से भी याद रख सकते हैं। हवाई दौरा कैसा होता है, बहुत जल्दी से कंप्लीट हो जाता है। A visit that last for only a short time, संक्षिप्त भेंट या संक्षिप्त दौरा, कम समय का दौरा। The president made a flying visit to the festival. राष्ट्रपति ने महोत्सव का संक्षिप्त दौरा किया। सो फ्लाइंग विजिट, संक्षिप्त दौरा, कम समय के लिए। बीट अबाउट द बुश, ये है नेक्स्ट इडियम और अक्सर exams में पूछा ही जाता है। घुमा फिरा कर बात करना। Discuss a matter without coming to the point या to avoid talking about what is important. कुछ लोग होते हैं ना कि सीधे सीधे कोई चीज़ नहीं पूछते, उससे पहले बहुत लंबी चौड़ी चौड़ी स्टोरी बनाते हैं और उसके बाद पॉइंट पर आते हैं, तो उसी को ही कहते हैं बीट अबाउट द बुश, घुमा फिरा कर बात करना।
Don't beat around the bush, get to the point. घुमा फिरा कर बातें मत करो, मुद्दे पर आइए, मुद्दे पर आए। पार्ट एंड पार्सल, ये ईडियम है और ये भी पहले पूछा गया है exams में। A basic and necessary part of something, अहम हिस्सा, किसी भी चीज़ का अहम हिस्सा। जैसे being recognised in the street is part and parcel of being a celebrity. सड़क पर पहचाना जाना एक सेलिब्रिटी होने का अहम हिस्सा है। अब मैं अगर सड़क पर जाऊं तो मुझे कोई नहीं पहचानेगा, पर अगर अमिताभ बच्चन जी सड़क पर जा रहे हैं तो उन्हें सब कोई पहचानेगा। एम एस धोनी अगर जा रहे हैं तो सब कोई पहचानेगा। तो सेलिब्रिटी होने का ये एक अहम हिस्सा है कि आपको सब लोग जानते हैं। सो अहम हिस्सा part and parcel, right. Move करते हैं नेक्स्ट ईडियम की तरफ जो है kith and kin. Kith and kin रिश्तेदार, सगे संबंधी। People you are connected with, especially by family relationships. Don't quarrel with him, he is your own kith and kin. उससे झगड़ा मत करो, वह आपका अपना रिश्तेदार है। सो किथ एंड किन रिश्तेदार, सगे संबंधी। Make a mountain of a mole hill. Hindi में बोलते हैं ना तिल का दाड़ बनाना या राई का पहाड़ बनाना, पर्वत बनाना, उसी को इंग्लिश में कहा जाता है make a mountain of a mole hill. Exaggerate the importance of something trivial, जो ज़रूरी नहीं है उसको बहुत ज़्यादा एक्सेजरेट करना। या आप इस तरह से भी बोल सकते हैं कि कोई छोटी सी मुसीबत है पर उसको इतना बड़ा करके दिखाना जैसे कितनी आसमान टूट पड़ा है, कितना बड़ा बड़ी दिक्कत आ गई है, तो उसे कहते हैं make a mountain of a mole hill. You are making a mountain out of a mole hill. You wrote one bad paper, it doesn't mean you are getting to fail, going to fail. आप तिल का पहाड़ बना रहे हो, राई का पहाड़ बना रहे हो, आपने सिर्फ एक खराब पेपर लिखा है, इसका मतलब यह नहीं है कि आप फेल होने जा रहे हैं। सो, किसी भी प्रॉब्लम को बहुत बड़ा करके बताना। नेक्स्ट है लीव हाई एंड ड्राई, निस्सहाय, किसी चीज को में असमर्थ हो जाना। To do something that is not at all convenient for someone and puts them in a very difficult situation. कुछ ऐसा करना या कुछ ऐसा हो जाना जिससे सामने वाली जो पार्टी है या सामने जो दूसरे लोग हैं वो एकदम निस्सहाय हो जाए, वो बहुत ही ज़्यादा इनकन्वीनियंट फील करें। They pulled out of the deal at the last minute, leaving us high and dry. उन्होंने अंतिम समय में सौदे से हाथ खींच लिया। हाथ खींच लिया मतलब सौदा रद्द कर दिया, जिससे और हमें निस्सहाय छोड़ दिया कि हमें समझ में नहीं आया कि क्या करें, असमर्थ छोड़ दिया। टेक फैंसी, ये भी एक ईडियम है और जिसका मीनिंग होता है इंग्लिश में to form a liking for, मन को लुभाना, चाहना या पसंद करना।
For example, I take a fancy to dancing. मुझे डांस करने का शौक है, पसंद है। सो टेक फैंसी पसंद करना या पसंद होना, चाहना। अंडर द वेदर बीमार होना, स्लाइटली अनवेल और लो इन लो स्पिरिट। ज़रूरी नहीं बीमार ही हो, अगर आप स्पिरिट आपको कुछ अच्छा नहीं लग रहा, लो फील कर रहे हैं, तो उसके लिए भी अंडर द वेदर ईडियम का यूज़ कर सकते हैं। I am feeling a little under the weather, I think I am getting a cold. बीमार फील कर रही हूँ, लग रही हूँ, मुझे लगता है कि मुझे सर्दी हो रही है। तो इस तरह से अंडर द वेदर का यूज़ करेंगे। बहुत ही कॉमन ईडियम है और अक्सर हम day to day life conversation में भी हम अंडर द वेदर ईडियम का यूज़ करते हैं। एट लॉगरहेड्स, ये है हमारा नेक्स्ट ईडियम और इसका मीनिंग होता है असहमत होना, disagree strongly about something. Management and staff are at loggerheads over the plan. योजना को लेकर प्रबंधक और कर्मचारी असहमत से थे, या आप ये बोल सकते हैं आमने सामने थे, बिल्कुल एग्री नहीं कर रहे थे। तो क्या आप हैं किसी के साथ लॉगरहेड्स में? कमेंट सेक्शन में मुझे ये भी बताइएगा। अ क्लोज फिस्टेड मैन, ये है नेक्स्ट इडियम और जिसका मीनिंग होता है कंजूस, unwilling to part with money. ऐसा व्यक्ति जो अ, अपने पैसे को खर्च नहीं करना चाहता, पार्ट मतलब उससे अलग नहीं होना चाहता। For example, the manager is very close fisted with expenditures. प्रबंधक व्यय के मामले में बहुत कंजूस है। एक क्लोज फिस्टेड मैन है, उससे पैसे जल्दी खर्च नहीं होते हैं। हमारा आज का नेक्स्ट इडियम है rise with the lark. Lark होता है ना, स्काई लार्क, बहुत जल्दी सुबह उठ जाता है, तो वहीं से ये राइज विद द लार्क आया है, सुबह जल्दी उठना, to wake and get out of bed at sunrise, सूरज उगने के साथ ही उठ जाना। Normally she rises up with the lark but today she is still sleeping. Normally वो सुबह सुबह उठ जाती है पर आज वो अभी भी सो रही है। शायद she is under the weather, मतलब शायद वो बीमार हो। गो डच, ये है नेक्स्ट इडियम और आजकल काफ़ी बार हम इसे यूज़ करते हैं, स्पेशली जब हम पार्टी में जाते हैं रेस्टोरेंट्स में, तो हम बोलते हैं ना कि go Dutch, we are going for Dutch party, कि किसी एक पर बोझ ना पड़े, कोई एक पैसा ना दे, सब कोई जो बिल आया है उसको डिवाइड कर ले, साझा कर ले, तो वो होता है go Dutch. To agree to share the cost of something, specially a meal, खाने का जो पैसा है उसको शेयर कर लेना, किसी चीज़ की लागत को, स्पेशली भोजन खाने की लागत को बांट लेना, साझा करना। She was surprised when he suggested they go Dutch. जब उसने बिल साझा करने का सुझाव दिया तो वह हैरान रह गई।
नेक्स्ट idiom है वाइल्ड गूज चेज। असंभव्य वस्तु के लिए प्रयत्न। ऐसी चीज जो हम पा नहीं सकते फिर भी हम उसको उसके लिए प्रयास कर रहे हैं तो वो कहलाता है wild goose chase. A foolish and hopeless pursuit of something unattainable. Unattainable that means जिसे हम पा नहीं सकते। The police had been sent on a wild goose chase. Police को असंभव्य कार्य करने के लिए भेजा गया था, ऐसी चीज ढूँढने के लिए भेजा गया था जो पाना असंभव था। सो लास्ट जो हमारा नेक्स्ट idiom है वो है एट वंस विट्स एंड। कुछ ना सोचना, अक्ल काम ना करना। जब हम बहुत परेशान हो जाते हैं किसी चीज़ से, कोई चीज़ सही नहीं होती है, तो हमारी अक्ल काम करना बंद कर देता है, तो उसे कहते हैं at one's wits end. Completely puzzled and perplexed, not knowing what to do. I have tried every possible source without success and now I am at my wits end. मैंने सफलता के बिना हर संभव स्रोत की कोशिश की है, मतलब मैंने हर कोशिश की पर मुझे कहीं सक्सेस नहीं मिला, सफलता नहीं मिली और अब मुझे कुछ नहीं सोच रहा है, मेरी अकल ही काम नहीं कर रही है। So at one's wits end, अकल काम ना करना। गो फॉर द जॉगलर, यह है हमारा आज का लास्ट idiom और जिसका मीनिंग होता है कमजोर पहलू पर आक्रमण करना। To make a serious effort to defeat someone, usually by criticizing or harming them in a cruel way. किसी को डिफीट करने के लिए, हराने के लिए पूरी तरह से एफर्ट लगाना, चाहे वो कुछ भी तरह से हो, पूरी तरह से उसे क्रिटिसाइज करना या हार्म करना। Neha went straight for the jugular, telling him that his work was a complete disaster. Neha सीधे ही उसके कमजोर पहलू पर आई और उसे बताया कि उसका काम पूरी तरह से खराब था, उसका काम बिल्कुल ही खराब था। तो उसे एक तरह से नीचा दिखाया, सीरियस एफर्ट किया कि उस वो डिफीट हो सके, उसका काम पूरा साबित हो। तो ये थे हमारे आज के 20 IDIOMS जिनके बारे में मैंने आज आपको बताया, हिंदी मीनिंग, इंग्लिश मीनिंग और साथ में सेंटेंस में उसका यूज़। आप भी इनमें से कुछ IDIOMS का यूज़ कीजिए, सेंटेंस बनाकर मुझे बताइए। और अगर आप competitive exams की तैयारी नहीं भी कर रहे हैं ना, तो भी ये ये आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है वीडियो। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर भी ज़रूर करें और साथ में अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि तभी आपको हमारे अपकमिंग videos के नोटिफिकेशन इमीडिएटली मिलेंगे। मैं नेक्स्ट वीडियो में भी कुछ IDIOMS और फ्रेजेस के साथ आऊँगी जो कि पहले exams में पूछे गए हैं, तो मेरे साथ नेक्स्ट वीडियो में भी बने रहिएगा। Till then have a nice day, bye bye.